नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको सुंदर बनाने के विषय में, रातों रात आपकी त्वचा को कसने और निखार लाने के लिए। रातों रात अपनी त्वचा को कसने और निखार लाने के लिए घर के बने सर्वश्रेष्ठ फेस मास्क जो 100% प्राकृतिक हैं। हो सकता है कि आप अपनी त्वचा पे उम्र की निशानियों से तंग आ चुकी होंगी, झुर्रियां, दाग धब्बे आदि आपको काफ़ी हीन महसूस कराते होंगे। आप अचानक से अपना आत्मविश्वास खोने लगती हैं और अपनी त्वचा पे दाग धब्बे देखते ही बहुत ज़्यादा सचेत हो जाती हैं। क्या इनका उपचार करने का कोई तरीका है? जी हाँ, ज़रूर, इनका उपचार संभव है, लेकिन तभी जब आप इनका उपचार शुरुआती चरणों में ही करना शुरू कर दें। त्वचा को कसना एक तरीका है जो कि आपको कई प्रकार के त्वचा से जुड़े दोष को दूर करने में मदद करती है, वह भी लगभग हमेशा के लिए। बाजार में ऐसे कई सारे लेजर उपचार, इंजेक्शन और दवाइयां हैं जो त्वचा को कसने का दावा करते हैं, लेकिन इनके खर्चे आप जानते ही हैं। पर अगर आप घर पे बने प्राकृतिक उपचार सबसे ज़्यादा अच्छे और असरदार होते हैं आपको सुंदर दिखाने के लिए। अगर मैं यहाँ बोलूँ कि यहाँ मैं जो आपको मास्क के बारे में बताने जा रहा हूँ वह रातों रात आपकी त्वचा को कसने में मदद करेंगे, तो क्या आप मेरा भरोसा करेंगे? शायद नहीं। तो भरोसा करने के लिए आप इन मास्क का प्रयोग करके देखें और इनसे अपने लिए फ़ायदा उठाएं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इन फेस मास्क के बारे में जो आपको रातों रात गोरा बना सकते हैं, रातों रात आपकी त्वचा को कसकर निखार ला सकते हैं। पहला, अंडे के सफ़ेद भाग का मास्क। अगर कोई एक ऐसी सामग्री है जिसका त्वचा को कसने के लिए विशेष तौर पे नाम लिया जाता है, वो है अंडा। त्वचा के उपचार, उनके रंग को हल्का आदि करने के लिए अलग-अलग मास्क अंडे को अलग-अलग रूप से प्रयोग किया जाता है। इस मास्क में आप अंडे के सफ़ेद भाग का इस्तेमाल करें। बस अंडे के सफ़ेद भाग को अंडे की जर्दी से अलग कर लें और इसे अपने चेहरे पर लगाएं। इसे तकरीबन 20 से 25 मिनट तक ऐसे ही रहने दें और फिर गुनगुने पानी से धो लें। आपको फर्क खुद दिखने को मिल जाएगा। दूसरा, अंडे का सफ़ेद भाग, मुल्तानी मिट्टी और शहद।
इस मास्क में बेहद प्रभावकारी अंडे के सफ़ेद भाग के साथ मुल्तानी मिट्टी और शहद का उपयोग होता है। मुल्तानी मिट्टी एक सौंदर्य सामग्री है जिसका कि कई सदियों से इस्तेमाल होता चला आया है। शहद नमी प्रदान करने वाला तत्व है जो त्वचा को नमी को वापस लाता है, जिसके कारण त्वचा एक रंग की और मुलायम हो जाती है। अगर आपकी त्वचा ज़्यादा सूखी है तो आप इस मास्क में ग्लिसरीन भी मिला सकते हैं। सामान्य त्वचा की नमी के लिए शहद काफ़ी है। बस अंडे के सफ़ेद भाग के साथ थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी और शहद को मिला लें। अगर ज़रूरत हो तो फिर ग्लिसरीन भी मिला लें। इस मास्क को चेहरे पर लगा के 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। यह मास्क धूप से झुलसी हुई त्वचा को हल्का करता है। तीसरा, अंडे का सफ़ेद भाग, चीनी और दही। त्वचा से तेल और गंदगी को हटाने के लिए चीनी का मास्क फेस पैक में स्क्रबिंग तत्व की तरह बहुत इस्तेमाल होता है। दही हमेशा की तरह बहुत अच्छा साथी होता है, जिसमें ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि इस पूरी प्रक्रिया को पोषित करते हैं। इस पैक को बनाने के लिए अंडे के सफ़ेद भाग के साथ चीनी और दही को डाल के अच्छे से मिला लें। इस मिश्रण को अपने चेहरे पर लगा के कुछ देर के लिए सूखने दें। जब यह सूख जाए तब इसे गुनगुने पानी से धो लें। बेहतर और जल्दी परिणाम पाने के लिए इसे धोने से पहले थोड़ी देर रगड़ें। दोस्तों, आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। पत्ता गोभी, तेल और चावल का आटा। पत्ता गोभी अधिकांश आपकी रसोई में पाई जा सकती है। इनका इस्तेमाल आपकी त्वचा को सुंदर और स्वस्थ बनाने के लिए किया जाता है। इसके साथ आपको थोड़ा तेल और चावल के आटे की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसके लिए बादाम का तेल, जैतून का तेल या फिर कोई भी जो आपकी त्वचा के लिए ठीक हो उसका उपयोग कर सकते हैं। ज़्यादातर त्वचा के लिए बादाम बादाम और जैतून के तेल में से चयन करना अच्छा होता है। पत्ता गोभी को पीसने के बाद उसमें से रस निकाल लें। इसमें चावल का आटा और अपनी पसंद का तेल डाल के अच्छे से मिला लें। अगर आपकी त्वचा ज़्यादा तेलीय है तो आप बादाम या जैतून के तेल का इस्तेमाल न करें। ऐसी स्थिति में आप इस मिश्रण में अंडे का सफ़ेद भाग भी मिला सकते हैं। इस मिश्रण को अपने चेहरे पे समान रूप से लगा लें। कुछ देर के बाद इसे धो लें। परिणाम आप खुद देखकर दंग रह जाएंगे। पत्ता गोभी, शहद, तेल और दही। पत्ता गोभी एक आश्चर्यचकित करने वाला तत्व है, लेकिन झुर्रियों के खिलाफ यह बहुत ही ज़्यादा असरदार है। यह त्वचा को कसने के लिए भी बहुत ही अच्छा है।
इस घर के बने हुए पैक की अन्य सामग्रियां हैं शहद, दही और बादाम या जैतून का तेल। दो से तीन पत्ता गोभी को पीसकर इसका मिश्रण बना लें। एक डब्बे में डाल के इसमें शहद और दही के साथ मिलाएं। सूखी त्वचा के लिए इसमें तेल मिलाएं। अगर आपकी त्वचा तेलीय है तो तेल ना मिलाएं। लगाने के बाद इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। अपने चेहरे को अच्छे से धोने के लिए गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें और फिर फर्क देखें। पपीते का मास्क। पपीते में कई सारे एंजाइम होते हैं जो कि त्वचा के बुढ़ापे से लड़ने में वैज्ञानिक रूप से सिद्ध हो चुके हैं। साथ ही यह झुरझुरी त्वचा का मुकाबला करने में मदद करते हैं। त्वचा को कसने का कार्य करता है। समय के साथ बेहतरीन परिणाम पाने के लिए पपीते के रस या मसले हुए पपीते को सीधे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप रातों रात परिणाम पाना चाहते हैं तो आपको इसके साथ कुछ और सामग्रियां भी मिलानी पड़ेंगी। पपीते को ज़्यादा फायदेमंद करने के लिए इसके साथ चावल के आटा और शहद को मिला सकते हैं। छिले हुए पपीते को मसल के एक मिश्रण बना लें। इसमें आधा कप चावल का आटा और दो चम्मच शहद डाल के अच्छे से मिला लें। इस मिश्रण को अपने चेहरे पे अच्छी मात्रा में लगा लें और 20 से 25 मिनट के बाद ठंडे पानी से धो लें। परिणाम आप खुद देखकर दंग रह जाएंगे। केले और शहद का मास्क। पपीते की तरह केले में भी बहुत सारे गुण होते हैं। यह फल सिर्फ स्वस्थ ही नहीं बल्कि त्वचा के लिए भी बहुत अच्छा होता है। कई सौंदर्य ब्रांड केले को मुख्य सामग्री बता के अपने उत्पादों का प्रचार करते हैं। इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको सिर्फ केला, शहद और जैतून का तेल चाहिए। केले को थोड़ी सी स्थिरता के साथ एक मिश्रण की तरह मसल लें। इसमें एक छोटी चम्मच जैतून का तेल और एक बड़ी चम्मच शहद के डाल के अच्छे से मिला लें और फिर इसको अपने चेहरे पर अप्लाई करें और फिर परिणाम देखें। केले और गुलाब जल का मास्क। आप गुलाब जल की सहायता से भी केले का मास्क बना सकते हैं। छिले हुए केले के साथ इस मास्क को बनाने के लिए आपको गुलाब जल की आवश्यकता होगी। गुलाब जल एक बहुत ही अच्छा तरल पदार्थ है जो कि आपकी त्वचा को गहराई से साफ करता है। इसकी विधि बहुत ही आसान है। मसले हुए केले में कुछ बूंदें गुलाब जल की डाल के अपने चेहरे पर लगा लें और 20 मिनट के बाद अपने चेहरे को धो लें। परिणाम आप खुद देखें। नींबू का मास्क। नींबू चेहरे की त्वचा के लिए बहुत ही कमाल का काम करता है। नींबू के मास्क को आंखों के नीचे काले घेरों पर न लगाएं, क्योंकि नींबू का रस संवेदनशील त्वचा के लिए सही नहीं होता। कोमल या प्रतिक्रियाशील त्वचा वाले लोगों को नींबू का पहले अपनी कोहनी पे परीक्षण करके देख लेना चाहिए, ताकि बाद में त्वचा में कोई दिक्कत न आए। जो लोग नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं उनके लिए यह एक बेहतरीन सामग्री है। आप नींबू के रस को सीधे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा सा शहद और तेल सूखी त्वचा के लिए खासकर मिला सकते हैं। एक पूरा मास्क बनाने के लिए दो से तीन बार इस्तेमाल करने के बाद ही आपको अंतर नजर आने लगेगा। एलोवेरा। एलोवेरा वैसे तो आमतौर पे हर घर में पाई जाने वाली सामग्री नहीं है, लेकिन जलने या झुलसी हुई त्वचा पे इसके फायदों को देखते हुए यह अधिकांश घरों में आज के समय में मौजूद होते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार एलोवेरा के पत्तों से मिलने वाले मिश्रण या फिर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मिश्रण को बनाने के लिए पर्याप्त मात्रा में एलोवेरा के रस या जेल को लें और उसमें कुछ बूंदे शहद को मिला लें। इसे अच्छी मात्रा में अपने चेहरे पर लगाएं और 20-25 मिनट के बाद ठंडे पानी से धो लें और फिर फर्क देखें। आप इन मास्क का प्रयोग करके अपने चेहरे में रातों रात कसाव ला सकते हैं। आप इनमें से किसी भी मास्क का प्रयोग कर सकते हैं और अपने चेहरे को रातों रात कसने और निखार लाने का काम कर सकते हैं। दूसरा, इन ये हंड्रेड परसेंट प्राकृतिक हैं, इनका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो रातों रात अपनी त्वचा को कसने और निखार लाने के लिए घर के बने सर्वश्रेष्ठ फेस मास्क जो 100% प्राकृतिक हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।